नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल UNTOLDSTUDIO में और मैं हूं रीटा। भारत और इंग्लैंड के टेस्ट सीरीज के बारे में बात करें तो ये भारत और इंग्लैंड के बीच पांचवा टेस्ट मुकाबला होगा और दोनों ही टीमों के बीच ये मुकाबला कहां और कितने बजे खेला जाने वाला है जानते हैं आज की वीडियो में। तो भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की जारी टेस्ट सीरीज का आखिरी टेस्ट मुकाबला धर्मशाला में सात मार्च को शुरू होगा। भारतीय टीम ने रांची टेस्ट में इंग्लैंड की टीम को पांच विकेट से मात देकर सीरीज पर तीन एक से पहले ही कब्जा जमा लिया है और धर्मशाला में पांचवा टेस्ट मुकाबला जीतते ही भारतीय टीम एक खास रिकॉर्ड की बराबरी भी कर लेगी। असल में भारत को पहले टेस्ट में करारी हार मिली थी और इसके बाद रोहित के धुरंधरों ने ज़बरदस्त वापसी करते हुए बाकी तीनों मुकाबलों में जीत हासिल की। और अगर हम इंग्लैंड टीम की बात करें तो अब आखिरी टेस्ट मुकाबले में इंग्लैंड की टीम जीत हासिल करके अपनी लाज ज़रूर बचाना चाहेगी। वहीं आप लोगों को बता दें कि सीरीज में खेले गए मुकाबले के बारे में तो पहला मुकाबला इंग्लैंड टीम ने जीता और वहीं दूसरा, तीसरा और चौथा मुकाबले को भारतीय टीम ने अपने नाम किया और अब इन दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला टेस्ट सीरीज का आखिरी मुकाबला होगा। तो अब बात करते हैं दोनों टीम्स के बीच हेड टू हेड मुकाबलों की। भारत और इंग्लैंड के बीच 136 मुकाबले खेले गए हैं, बावन मुकाबले इंग्लैंड की टीम ने अपने नाम किए हैं। तो भारतीय टीम ने चौंतीस मुकाबलों में जीत दर्ज करी है और इनके बीच 50 मुकाबले ऐसे थे जो ड्रॉ रहे। और अब एक बार भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए चौथे मुकाबले पर नजर डालते हैं। तो इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला लिया और एक बार फिर जो भी टीम टॉस जीतेगी उसने बैटिंग करने का फैसला लिया क्योंकि वो टीम मुकाबला जीत रही थी। और इसी फॉर्मूले पर इंग्लैंड टीम बैटिंग करके तीन सौ तिरपन रन बनाकर ऑल आउट हो गई और वहीं दूसरी इनिंग्स में भारतीय टीम तीन सौ सात रन बनाकर ऑल आउट हो गई क्योंकि भारतीय टीम के दो सौ रन पर छह विकेट गिर गए थे। और वहीं ध्रुव जुरैल ने नब्बे रन की पारी खेली जिसकी बदौलत भारतीय टीम तीन सौ सात रन ही बना पाई। वहीं छियालीस रन की लीड इंग्लैंड टीम के पास आ गई और इंग्लैंड की टीम सेकेंड इनिंग्स में एक सौ पैंतालीस रन बनाकर ऑल आउट हो गए थे जिसकी बदौलत एक सौ इक्यानवे रन की लीड आ गई थी और भारत टीम ने पाँच विकेट के नुकसान पर मुकाबला जीत लिया और मुकाबले के प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब मिला ध्रुव जुरैल को। और अब एक नज़र डालते हैं भारत और इंग्लैंड की playing11 पर। सबसे पहले बात करते हैं भारतीय टीम की। तो टीम के कप्तान rohitsharma के अलावा हमें टीम में नजर आएंगे यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, रजत पाटीदार, रविंद्र जडेजा, सरफराज खान, ध्रुव जुरैल, आर अश्विन, कुलदीप यादव, आकाशदीप और मोहम्मद सिराज। वहीं टीम इंग्लैंड की अगर बात करें तो टीम के कप्तान बेन स्टोक्स के अलावा हमें नजर आएंगे Zak Crawley, Ben Duckett, Ollie Pope, Joe Root, Jonny Bairstow, Ben Foakes, Tom Hartley, Ollie Robinson, James Anderson और शोएब बशीर। तो ये रहे दोनों टीम्स की playing11 की।
भारत और इंग्लैंड के बीच पाँच मैचों की जारी टेस्ट सीरीज का आखिरी टेस्ट मुकाबला धर्मशाला में सात मार्च से शुरू होगा और ये मुकाबला खेला जाएगा हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में एचपीसीए स्टेडियम में और ये टेस्ट मुकाबला शुरू होगा भारतीय समय अनुसार सुबह साढ़े नौ बजे से। इस मुकाबले का सीधा प्रसारण आप टीवी पर स्पोर्ट्स 18 नेटवर्क के अलावा मोबाइल पर जियो सिनेमा ऐप पर भी देख पाएंगे। क्रिकेट जगत से जुड़ी नई और ताज़ा अपडेट्स के लिए UNTOLDSTUDIO को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।